नमस्कार् त्रीजी डिसेंबर आजनो दिन महिमा डॉक्टर राजेंद्र प्रसादनी जन्म जहनती स्वतंत्र भारतना प्रथम राष्ट पती डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नो जन्म बिहार प्रांत मां त्राण डिसेंबर अधार सो चोर्याशिना रोज थयो हतो खुब तेजस्वी विज्जार्थी राजेंद्र बाबु ये बी ये अने ललम नी परिक्षा उत्तिर्ण करी वकिलाच शरू करी दर्मियान गांधी जीने विचार सरने तेमना जिवन पर भारे असर करे हती सवने अ सहकारनी लड़तमा जोड़ावा अमंत्रन आप्यू हतो कोंग्रेस ना प्रमुक तरिके त्रण वार जवाबदारी वहन करे ले कोंग्रेस प्रमुक तरिके मुंबय गिया त्यारे लाखो लोकोये यमनो दबदबा भेरू स्वागत केरू हतो तेमने बिहारना गांधीना नाम थे संबोधवामा आउत्राहता आजादी पछे बंधारान समीतिना तेवो अज्यक्ष बिन्या इस विशन उग्णिसोपचास ना जान्युआरी नी छोविश्मी तारिखे भारत ने सार्व भावं स्वतंत्र राष्ट तरिके घुशित करवामा आविव अने डोक्टर राजंद्र प्रसाद ने स्वतंत्र भारत ना प्रथम राष्टपती तरेके पसंद करवामा आविया आवा सर्वच पदे प्रस्थापेत थया छता अभिमान नो अंशिपान एमने स्पर्शन होतो सौमनात मंदिर मां एमना हस्ते प्राण प्रतिष्टा थेली तेवो निडर छता अज्ञात क्षत्रु हता राष्टपती पदपर्थी मुक्त थया पछी तेवो पोते स्थापेला आश्त्रम मां रहवा आवि गया अने त्याज थोड़ा समय नी मांदगे भोगवी इस विशन उग्ण सो त्रेंसेट मां स्वर्गस्त थया सेवा सैयम अने साध्गी एज्यमना जिवन मां ताना वानानी माफक वनाई गया हता तेरा जंद्र बाभू आरतना राजपुर्शो माटे खुदा हरान रूप छे आवश्यक्ता इस बात की है जो हम साधनों को सरक्षित रखें और मुतब बैता द्वारा कुछ चीजों के आयात पर प्रत्वंद व्यात वियापार के विस्तार और उद्ड्योग साचशि के ख्षेपरों में राष्ट्रिय आठमनर भर्ता में विद्धी दौरा इन साधनों का विस्तार करें इस बात की जरूवत हैं कि पादग कार्जियों के लिए धन कुटाया जाए और अनोब पादग कामों के हो हाथ में न लिया जाए और अतित अंग्रह और सत्ते की स्तमाज दिरोधी प्रवित्तियों का दमन किया जाए केवल सरकार्द द्वारा ही नहीं बलकि ज्यनता द्वारा भी प्रयात्न करने और सावधान रहने से ही इस काम में ठोच सफलता प्राप्त हो सकती है हमें अधिकुछ पाधन करने और निर्मान कार्ज में सुधार को बनाया रखने के लिए अपने सादनों को जुटाना है और उन्हें सुरक्षित रखना है कि इन ताथकालिक कष्णाईयों के कारण मुनती के मार्ग में बालान पढ़ने पावे और जहां जैसी जरूरत हो सादनों को जुटाकर उन कसनाईयों पर काबू पाया जाए और किसी भी अवस्था में निर्धारित लक्षों की प्राप्ती और वितास की गती गीनी नहों ने दी जाए ऐसे प्रोप्नी की सफ़ता में जन्मत का बहुत बड़ा स्थान है और ये प्राय दिर्नायक से जो होता है जन्साधारन का जुड़ निच्चे और जोश उन्शासर में रहने के लिए उनकी तक परता प्रेतनों के लिए आवाहन का स्वाज़त और समाज बिरोधी बेवहार जैसे अति संचे हुदूर खर्ची आज की रोग काम करने का उनका संकल्प भी देश के लिए इस तंकत काल को पार करने में सहायक होगा